क्या आप जानते हैं, श्री सीता हरण के बाद हनुमान जी और श्री राम का मिलन हुआ और हनुमान जी ने श्री राम को सुग्रीव, जामवंत आदि वानर यूथों से मिलाया। फिर जब लंका जाने के लिए राम सेतु बनाया गया तो श्री राम ने हनुमान जी को लंका जाने का आदेश दिया, परंतु हनुमान जी ने लंका जाने में अपनी असमर्थता जताई। तब जामवंत जी ने हनुमान जी को उनकी शक्तियों की याद दिलाई। परंतु सवाल यह है कि हनुमान जी अपनी शक्ति क्यों भूल गए थे? दरअसल हनुमान जी को कई देवताओं ने विभिन्न प्रकार के वरदान और अस्त्र शस्त्र दिए थे। इन वरदानों और अस्त्र शस्त्र के कारण बचपन में हनुमान जी ऊधम मचाने लगे थे। खासकर वे ऋषियों के बगीचे में घुसकर फल फूल खाते थे और बगीचा उजाड़ देते थे। वे तपस्यारत मुनियों को तंग करते थे। उनकी शरारतें बढ़ती गईं तो मुनियों ने उनकी शिकायत उनके पिता केसरी से की। माता पिता में खूब समझाया कि बेटा ऐसा नहीं करते, परंतु हनुमान जी शरारत करने से नहीं रुके तो एक दिन अंगिरा और भृगुवंश के ऋषियों ने कुपित होकर उन्हें श्राप दे दिया कि वे अपनी शक्तियों और बल को भूल जाएंगे, परंतु उचित समय पर उन्हें उनकी शक्तियों को कोई याद दिलाएगा तो याद आ जाएगी। अगर आप भी हनुमान जी के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट में एक बार जय बजरंगबली जरूर लिखें।